Good morning friends और अभी सुबह के साढ़े तीन बजे हैं और ये जो सवा लीटर पानी है, ये जो मैं पीती हूँ ना तो इससे एक तो जिन लोगों की पित्त प्रकृति होती है, पित्त शांत रहता है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होती है और भी बहुत तरह की प्रॉब्लम्स से इससे छुटकारा मिलता है। तो किसी वीडियो में डिटेल में आपसे बात करूँगी मैं इसके लिए। और थोड़ी सी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज उसके बाद, और उसके बाद जो साफ़ सफाई का जो कार्यक्रम शुरू होता है तो सबसे पहले मैं बाहर पानी डालती हूँ गेट के बाहर, और उसके बाद ये वाइपर का कार्यक्रम, और उसके बाद मैं जाऊँगी ऊपर वाले फ्लोर पे पोछा मारने। तो ये मैं छत की सीढ़ियाँ मतलब छत की सीढ़ियों से आ रही हूँ नीचे। और जब मुझे जल्दी होती है तो मैं ये स्पिन मॉप यूज़ करती हूँ, और ऊपर वाले फ्लोर्स के लिए मैं ज़्यादातर यही यूज़ करती हूँ क्योंकि हाथ से लगाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। और ये गाला का है तो मुझे अभी तक का जितने भी मैंने यूज़ किया ना, मुझे सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट और यूज़फुल और इफ़ेक्टिव यही लगा है गाला का। इसके साथ मैं राउंड मॉप भी यूज़ करती हूँ, राउंड वाला भी और ट्रायंगल वाला दोनों यूज़ करती हूँ। ट्रायंगल वाला इसके साथ आया था और फिर मैंने राउंड वाला अलग से ख़रीदा, क्योंकि जो ये क्लीनिंग सप्लाईज जो भी होती है ना, मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा हो मेरे पास, मतलब <laughs> हर किसी को अलग अलग शौक़ होता है, तो मुझे ये सब चीज़ों का बहुत शौक़ है। तो अब मैं नीचे आ चुकी हूँ, मतलब आ रही हूँ, अब ग्राउंड फ्लोर पे पहुँचने वाली हूँ। ग्राउंड फ्लोर पे अब मैं पहुँच चुकी हूँ, फिर मैंने पानी बदल लिया है और थोड़ा सा इसमें मैं लाइजोल डालूँगी। और उसके बाद मैं नीचे वाले फ्लोर पे भी पोछा लगा चुकी हूँ। नीचे भी मैंने आज स्पिन मॉप से ही किया और पानी वानी फेंक के फिर इसको जो बाल्टी है उसको साफ़ कर लूँगी। अब मैं नहाने जा रही हूँ और टाइम हो रहे हैं पौने पाँच। नहा के आ चुकी हूँ और जैसे कि मैं दिन वाले कपड़े रात को ही धो लेती हूँ नहाते समय, जब रात को नहाती हूँ तो ज़्यादा काम नहीं था। और ये हेयर ब्रश मैंने कल रात को साफ़ किया था और अब पाँच बज चुके हैं और मैं फटाफट से तैयार हो जाती हूँ। और कल मैंने कंघी नहीं करी, केवल शैम्पू करा था तो कंघी करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि बाल मतलब उतने उलझे नहीं थे और बार बार जूड़ा ही तो करना होता है गर्मियों में। मुझे समझ में नहीं आता गर्मियों में जूड़ा करना होता है, सर्दियों में स्वेटर की वजह से बाल ऐसे ही बांधने पड़ते हैं। अब मैं जा रही हूँ ऊपर वाले फ्लोर पे पूजा करने। पाँच बज के पाँच मिनट पे पूजा करने गई थी मैं और पाँच चालीस पे मैं नीचे आई हूँ मंदिर जाने के लिए। तो मेरी पूजा भी हो चुकी है और कमल जी को मैंने फिर से जल्दी उठा दिया था और छः बजने वाले हैं, मैं मंदिर से आ चुकी हूँ। अब कूलर की हवा खा रही हूँ और पानी भर लिया है मैंने। और अब मैं जाऊँगी छत पे और छत पे पानी डाल चुके हैं कमल जी और छत पे बहुत ही अच्छा मौसम हो रहा है। और कमल जी को जैसे कल जल्दी उठे थे, उन्हें बाहर जल्दी जाना था, तो इसीलिए फिर मैंने कहा कि आज भी आप जल्दी उठो, जो पौधों में पानी डालना और जो भगवान के मंदिर की सफाई, तो उससे मेरा टाइम बचता है, मेरा काम भी जल्दी होता है। तो वो कह रहे तुम्हारा हाल हो गया है बनिए वाला, अगर एक बार स्टाफ ने कोई काम कर दिया तो उसको तुम डेली करवाओगे। <laughs> तो अभी छत का मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, तो मैं यहाँ पे थोड़ी देर वॉक करूँगी नंगे पैर। तो ग्राउंडिंग ज़रूरी है हर किसी के लिए और ख़ास करके जो हम लोग आजकल शहरों में रहते हैं, बिल्कुल मिट्टी से टूट मतलब टूट के अलग हो चुके हैं, मिट्टी में बिल्कुल नहीं चलते हैं। तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और छत पे ये होता है ना कि पूरे दिन धूप पड़ती है, धूल पड़ती है और खुले आसमान की जो भी एनर्जी होती है वो डायरेक्ट छत पे आती है। तो मतलब आ, कोई ऐसा नहीं है इसमें शील्ड तो है नहीं, डायरेक्ट आती है। तो छत पे नंगे पैर घूमने से भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल जाता है। कोशिश करनी चाहिए मिट्टी में घूमने का, घास पे घूमने का, वो पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो कम से कम छत हो आपके पास या कहीं पे भी खुली जगह हो, वहाँ थोड़ा घूमना चाहिए। पेड़ पौधों को आपको टच करना चाहिए। जैसे मैं छत पे पौधे में पानी डालती थी तो थोड़ा मेरा ग्राउंडिंग का एक्सरसाइज हो जाता था। लेकिन अभी जैसे कमल जी डाल रहे हैं दो दिन से, तो मैं नंगे पैर वॉक कर रही हूँ। कल तो नहीं कर पाई थी क्योंकि कल थोड़ा जल्दी थी। और छत से मैं आ चुकी हूँ और मैंने खूब सारा टाइम छत पे बिताया क्योंकि बहुत अच्छी हवा चल रही थी। और कपड़े लेके आई हूँ जो रात को धोए थे और एक कड़ी पत्ता, और सवा सात हो चुके हैं। मतलब मैंने कितना टाइम छत पे लगाया जबकि पौधों में पानी भी नहीं डालना था। उसके बाद ये बनाना था स्पेगेटी पास्ता और ये कम था। फिर उसके बाद ब्लिंकिट से मंगाया। यश एक्चुअली कोई भी चीज़ मंगाता है ना तो एक पैकेट मंगाएगा, दो पैकेट मंगाएगा, वो एक साथ नहीं, बच्चा है तो एक साथ उसको समझ में नहीं आता, उसको जो समझ आता है वो मंगा लेता है। फिर पता लगा कम था तो फिर मैंने यूँ बनाया। फिर यश ने कहा कि मैं बनाऊँगा, मैंने कहा ठीक है मैं उबाल देती हूँ। और ये जो मेरे स्टार्च वाले दुपट्टे हैं इनको मैं फ़ोल्ड कर रही हूँ। स्टार्च वाले कपड़े हैं ना, अगर आप उनको मशीन में ड्राई नहीं करते हो, अगर आपके पास ऐसा ऑप्शन है कि ऐसे बिना ड्राई किए फैला दो, तो उनमें स्टार्च अच्छी तरीके से रिटेन होता है और थोड़ा ज़्यादा कड़क होते हैं। और क्योंकि कॉटन के कपड़ों में स्टार्च डालने के बाद है ना उसका अलग ही मज़ा आता है। और ख़ास करके ये जो बांधनी दुपट्टे होते हैं ना, इनमें स्टार्च डाल दो और इनको आयरन करने की भी उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती अगर स्टार्च सही से डाला हो तो। तो मैंने रात को इनको धोया था और मैंने उसमें वो नहीं डाला था, आ, मतलब मशीन में नहीं डाला था। हाँ, थोड़ा बहुत पानी टपकने से <laughs> नीचे पानी का निशान हो जाता है जो सुबह पोछा लगा के हटा दिया मैंने। तो जब तक अभी पास्ता उबल रहा है तब तक मैं ये कर रही हूँ। और उसके बाद यश ने कहा कि मैं बनाऊँगा, तो मैंने कहा अच्छी बात है, तब तक मैं फटाफट से कपड़े वगैरह फोल्ड कर लेती हूँ और थोड़ा बहुत डस्टिंग का जो है नीचे वाले फ्लोर का वो भी मैं कर लूँगी। तो टाइम मिला है तो करना चाहिए। और वैसे भी मैंने आज खूब सारा टाइम छत पे लगा दिया। आज तो मौसम इतना अच्छा है ना, बिल्कुल ठंडी ठंडी हवा चल रही है और थोड़ी थोड़ी बारिश जैसी भी शुरू हो चुकी है। और ये जो भी Bedsheets आप देख रहे हो ना, सबका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, मैं बार बार भूल जाती हूँ। ये मैंने अमेज़ोन से ली थी और पहले मैंने मीशो से ली थी, लेकिन उसमें वो जो मिक्स होता है ना तो वो मतलब देखने में सही लगता है, लेकिन वो मज़ा नहीं आता जो प्योर कॉटन की Bedsheet में आता है। और ये यश की सारे कलर्स की टी शर्ट्स हैं इसके पास ऑलमोस्ट, लेकिन ये पहनता एक दो है। और वो भी अगर कभी मैं ज़िद करके निकाल दूँ ना दूसरा कलर तो वो पहनेगा, नहीं तो वो ज़्यादातर एक या दो कलर पहनता है। और जबकि मैं बोलती भी हूँ पहन लो भाई <laughs> और कौन पहनेगा, क्योंकि मुझे तो टी शर्ट्स वगैरह मतलब पता नहीं, मुझे उतना पसंद ही नहीं है। नहीं तो मैं सोचती हूँ कई बार जैसे जो बिना यूज़ की हुई टी शर्ट है यश की, तो एटलीस्ट वो घर में पहन लूँ, लेकिन मेरा मन ही नहीं करता टी शर्ट्स पहनने का।
तो ये हो चुका है। यश के कपड़े रख दिए मैंने, सबके कपड़े रख दिए अलग अलग जगहों पे। अब ये कमल जी के टी शर्ट्स और बेड सही कर लिया। तो ये Bedsheet का भी लिंक मैं आपको दे दूँगी। और किचन में आ चुकी हूँ, यश बना रहा है, आज मैं नहीं बना रही हूँ। मैं जब तक ये बनाएगा तब तक मैं थोड़ा थोड़ा आपको दिखा देती हूँ। आज थोड़ा लेट इसलिए भी हो गया ना क्योंकि जो पहले कुछ और बनाना था फिर कुछ और मंगाया, जब तक वो आया <laughs> तब तक फिर यश नहा के आ गया था, फिर उस वो बना रहा है। तो जैसे मैं आपको बता रही थी ना, ग्राउंडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ग्राउंडिंग अगर नहीं होती है ना हमारी, जैसे हम पृथ्वी से बिल्कुल कनेक्टेड नहीं रहते हैं, पेड़ पौधों से कनेक्टेड नहीं रहते हैं, तो हमें घबराहट सी होती है और बहुत तरह की जो लोअर एब्डोमेन के नीचे वाले पोर्शन में जो बीमारियाँ होती हैं, जैसे पैरों में दर्द, कट कमर में दर्द, घुटनों में दर्द और भी बहुत तरह की प्रॉब्लम्स हैं, वो हमें हो जाती हैं। और जिन लोगों को स्लिप डिस्क वगैरह की प्रॉब्लम है उन लोगों को भी कोशिश करनी चाहिए कि हरियाली में जाएँ, पेड़ पौधों से आ, मतलब चक्कर है, पेड़ पौधे जो होते हैं ना हमेशा चौबीस घंटे वो एक तरह से चार्जिंग पे होते हैं। हमें अपने आप को चार्ज करना पड़ता है और हम थोड़ा बहुत जो एनर्जी है स्टोर कर सकते हैं, लेकिन पेड़ पौधे कनेक्टेड रहते हैं चौबीस घंटे अर्थ से, तो इसलिए हमेशा वो चार्जिंग पे ही होते हैं। तो आप उनको टच कर सकते हैं, जो पौधे पेड़ ज़मीन में लगे हुए हैं, मिट्टी में लगे हुए हैं, उससे आप देखेंगे आपकी एनर्जी लेवल में बहुत फ़र्क पड़ा है और आपके अंदर की जो नेगेटिविटी है वो काफ़ी कम हुई है, घबराहट कम हुई है। और मतलब उससे आपको ये लगेगा कि हाँ आप प्रेजेंट मोमेंट में जी रहे हैं। नहीं तो कई बार ऐसा होता है ना कि हमें समझ में ही नहीं आ रहा होता कि हम क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, हमारे साथ हो क्या रहा है। तो हर किसी को कोशिश करनी चाहिए थोड़ा बहुत जो पृथ्वी तत्व है वो उससे कनेक्ट होने की कोशिश करनी चाहिए। या आप कह सकते हैं अगर जैसे कि हम पृथ्वी तत्व से ज़्यादा कनेक्ट नहीं होते ना, तो हमारा मूलाधार चक्र जो होता है उसमें ब्लॉकेज आ जाती है, जिसकी वजह से हमें बहुत तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं और हमेशा मन में चिंता घबराहट लगी रहती है। तो इसको सही करने का तरीका है कि जैसे एक तो मूलाधार चक्र को सही करने का तरीका है कि आप लाल चीज़ों का यूज़ करें खाने पीने में, और धरती से आप अगर नहीं कनेक्ट हो सकते तो मिट्टी थोड़ी सी रख लीजिए और उसको कुछ कुछ टाइम के बाद थोड़ा चेंज करते रहिए, उसमें हाथ डालिए, हाथ और पैर डालिए। जो मिट्टी अगर आपके पास अवेलेबल हो या ख़रीद के भी कर सकते हैं, उससे भी आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। नहीं तो पेड़ तो होते ही हैं, कहीं घूमने जाओ जो भी है, पेड़ को पकड़ के थोड़ी देर के लिए खड़े हो जाया करो, आप देखेंगे आपकी एनर्जी चेंज हो गई। और आपको बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फील हो रही हो ना, तो उसमें भी आप ये कर सकते हैं, पेड़ पौधों से आपकी एनर्जी इमीडिएटली चेंज हो जाएगी। और साढ़े नौ बज चुके हैं, जो भी काम था वो सारा निपटा लिया, नीचे की लाइट ऑफ कर दी। अब मैं ऊपर आ चुकी हूँ। ऊपर आके मैं अपना कार्यक्रम जो है अगला नेल पेंट हटाने का, वो तो ऐसे ही बर्तन धो धो के <laughs> हट जाते हैं। उसके बाद मैं ये नेल पॉलिश लगा रही हूँ, जो ये आ, सी ग्रीन कलर की है, सी ग्रीन, हाँ सी ग्रीन ही कलर की है, ये मुझे बहुत पसंद है। और दूसरे नेल पेंट्स मैंने कई सारे ले रखे हैं, लेकिन मुझे और दूसरे पसंद ही नहीं आते। जैसे कपड़े होते हैं ना, हम कुछ ही कपड़े पहनते हैं लेकिन होते हमारे पास बहुत हैं। तो चलिए आज का व्लॉग यहीं तक था, मिलती।